घबराहट या मानसिक बेचैनी महसूस हुई तो क्या करें, इसके बारे में बातचीत करते हैं। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar. मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। महाराष्ट्र में मुंबई, पुणे, अकोला यहाँ प्रैक्टिस करता हूँ। घबराहट या बेचैनी आपको महसूस होती है और वो काफ़ी दिन से है, तो हमको ये देखना पड़ेगा कि वो Anxiety है क्या, phobia कुछ चीज़ का हो रहा है कि उसकी वजह से घबराहट वगैरह होती रहती है क्या, या कुछ panic attack के अटैक आ रहे है क्या उसकी वजह से घबराहट बेचैनी हो रही क्या, या फिर कुछ फिजिकल बीमारी है क्या, जैसा हाइपरथायरॉयडिज्म है क्या, थायराइड की बीमारी है तो उसमें हो सकता है। अगर कुछ भी नहीं है और घबराहट और बेचैनी हो रही है तो हमको देखना पड़ेगा कि इसकी वजह क्या है। क्या होता है, जब घबराहट और बेचैनी होती है तो शांत एक जगह बैठो और सोचो कि ऐसा आज मेरे मन के खिलाफ क्या हुआ, मन को tension देने वाला क्या हुआ, कौन सी बात मुझे चुभ गई, किसकी कुछ कमेंट चुभ गई, कोई चिंता दिमाग में आ गई फ्यूचर के बारे में, कोई काम करने में कोई स्टॉप हो गया है, बैरियर आ गया, क्या हुआ क्या, कुछ तो भी हुआ रहता है जिसका अंदर कॉन्वर्सेशन घुस जाता दिमाग में और वहां से फिर घबराहट बेचैनी आती है। तुमको वो जड़ पे जाना पड़ेगा कि आज हुआ क्या कि जिसकी वजह कोई विचार आ जाता है, कुछ हुआ भी नहीं बाहर, अंदर ही विचार आ जाता है, कुछ तो भी विचार आता है, और एक बार वो विचार आ गया चिंता का, घबराहट बेचैनी शुरू हो जाती है। जैसे ही घबराहट बेचैनी शुरू हो जाती है फिर हमारा दिमाग जाता है गलत क्या हुआ उसके ऊपर, अच्छा मैंने कुछ गलत तो नहीं किया, अच्छा ये गलत हुआ क्या, वो गलत हुआ क्या, अब मैं कैसा करूँ, और घबराहट शुरू हो जाती है। इसमें क्या करना है, ऐसा कुछ हो गया तो पहले शांत बैठना है, रिलैक्स करना है, सोचना है कि इसका कुछ कारण मुझे मिल रहा है क्या, आंखें बंद करके ना, इसका कुछ कारण मुझे मिल रहा है क्या, क्यों ऐसी घबराहट हो रही है, कौन सा कॉन्वर्सेशन मैंने एंटरटेन किया, कौन सी बातचीत दिमाग में मैंने अपने आप से की जिसकी वजह से मुझे हो रही है घबराहट बेचैनी, ठीक है ये है, चलो इसके ऊपर मैं क्या कर सकता हूँ, इसके ऊपर क्या सोल्यूशन है, इसको मैं कैसा फेस कर सकता हूँ, वो देखो, उसका प्लान बनाओ, एक्शन बनाओ। दूसरा मेडिटेशन करो, तीसरा सेल्फ hypnosis करो, चौथा सिर्फ शांत बैठो, लंबी लंबी सांस लो और छोड़ो, रिलैक्स हो जाओ। पांचवा कहीं घूमने चले जाओ, किसको फोन करो, लोगों को फोन करो, अपने दोस्त को फोन करो, शांत एक जगह बैठो, कुछ स्ट्रांग अच्छी कॉफ़ी ले अच्छी लगती है तो वो ले लो, चाय अच्छी लगती है तो चाय ले लो, और जब आप आराम से बैठेंगे, थोड़ा बदल कर देंगे काम में, आपको बहुत अच्छा लगेगा। बहुत ही ज़्यादा घबराहट है, चिंता है तो कुछ मेडिसिन रहती है कि वो थोड़ी बार बार यदि होती है घबराहट चिंता तो मेडिसिन ले लो, जबान के नीचे रखो, थोड़ा रिलैक्स हो जाएगा। बाद में फिर रिलैक्सेशन करो, सेल्फ hypnosis करो, आत्म सुझाव दो, मगर ये टेम्पररी है सब। आपको देखना पड़ेगा कौन सी कॉन्वर्सेशन, कौन सी बातचीत मेरे दिमाग में हो रही है, कौन सी चिंता है, उसका सामना मैं कैसा करूं, उसको कैसा फेस करूं, उसके ऊपर क्या हल निकालूं। वो यदि आप करते तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो जरूर लोगों को शेयर करो, बहुत लोगों को फायदा हो जाएगा क्योंकि बहुत लोगों को तकलीफ है। Thank you very much.